Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है लियो यानी कि सिंह के अप्रैल 2022 के मासिक राशिफल का, मंथली राशिफल का। यह राशिफल लग्न पर आधारित होता है और आपकी लाइफ के प्रमुख एस्पेक्ट्स जैसे कि general predictions, career, business, love, married life, health, finance, हर चीज़ को इसमें कवर किया जाएगा। क्या उपाय करना चाहिए लियो यानी कि सिंह लग्न के जातकों को, वो भी वीडियो के अंत में पता चल जाएगा। यदि आपको अपना लग्न नहीं पता है तो आप अपनी राशि से भी इसको देख सकते हैं, क्योंकि ये सामान्य ज्योतिष विश्लेषण होता है। तो शुरुआत करते हैं लियो यानी कि सिंह के अप्रैल 2022 के राशिफल का जनरल प्रिडिक्शंस के साथ। लियो यानी कि सिंह के जातकों के लिए ये महीना अच्छा ही दिख रहा है। शुरुआत में आपके लग्न के स्वामी सूर्य देवता अष्टम भाव में रहेंगे, जहाँ पे थोड़े से वो अनकंफर्टेबल रहते हैं, लेकिन 15 तारीख के आसपास राशि परिवर्तन करके नवम भाव में आ जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे। और जब भी लग्न के स्वामी उच्च के होते हैं तो अच्छा प्रभाव मिलता है और आपके लिए तो वो भाग्य स्थान में आ रहे हैं, यानी कि भाग्य का साथ मिलेगा। तो अगर कंपेयर करें तो महीने का जो लेटर हाफ है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बहुत सारे राशि परिवर्तन होंगे इस महीने में। नव के नव ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, लेकिन प्रमुख ग्रह राहु, केतु, बृहस्पति और शन, शनिदेव ये राशि ये राशि परिवर्तन करेंगे अप्रैल में। तो ये महीना काफ़ी सारे चेंजेस आपके लिए लाएगा। राहु, केतु, बृहस्पति जी की राशि परिवर्तन की वीडियोस मेरे चैनल पे ऑलरेडी हैं, आप देख सकते हैं। बृहस्पति राशि परिवर्तन करके अष्टम में आ जाएंगे और वहाँ से आपके धन भाव को देखेंगे तो ये भी अच्छा है। अचानक से धन के सोर्सेज ज़रूर खुलेंगे। जो लोग देश से बाहर जाने का प्रयास कर रहे थे उनको कोई चांसेस नए मिल सकते हैं, क्योंकि बृहस्पति जी की पांचवी दृष्टि आपके बारहवें घर पे रहेगी। लेकिन घर में थोड़ी कठिनाइयाँ आ सकती हैं, घर में किसी की तबीयत थोड़ी इस महीने बिगड़ सकती है, स्पेशली आपकी मदर की। राहु आपके नवम स्थान में आ जाएंगे। साफ बता रहा है कि आने वाले कुछ समय में आपको यात्राएं बहुत करनी पड़ेंगी।
ओवरऑल आपके लिए महीना अच्छा ही दिख रहा है। आ, महीने के लेटर हाफ में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आपके लाइफ में हो सकते हैं। अब बात करते हैं कौन-कौन से योग बन रहे हैं आपके लिए। आ, निपुण योग बनेगा, ये बहुत अच्छा है, जिसको बुध आदित्य योग भी कहते हैं। शूल योग बन रहा है, ये थोड़ा सा आपके लिए नेगेटिव हो सकता है। और अपनी सोशल लाइफ को थोड़ा और बेटर करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। आपकी जो सोशल इमेज है वो थोड़ी नेगेटिव हो रही है पिछले कुछ समय से। लोग आपके बारे में कुछ राय बना रहे हैं जो कि शायद गलत है, लेकिन कई चीज़ों के कारण आपकी राय ऐसी बनाई जा रही है जो आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकती है। इस चीज़ पे आपको काम करना है। चंडिका योग बन रहा है आपका, ये थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है क्योंकि गुस्सा आपके अंदर थोड़ा इस महीने ज़्यादा रहेगा। वैसे भी ज़्यादा रहता है लियो के अंदर क्योंकि अग्नि तत्व की राशि है, लेकिन इस महीने थोड़ा अत्यंत रहेगा, ज़्यादा रहेगा। शनिदेव ऑलमोस्ट पूरे महीने विपरीत राजयोग बना के रखेंगे क्योंकि अप्रैल अट्ठाईस उनतीस के आसपास उनका राशि परिवर्तन हो रहा है, तो ये आपके लिए अच्छा है। कई बाधाएं आपकी दूर होंगी, आप बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे। ओवरऑल बहुत पॉजिटिव ही दिख रहा है आपके लिए महीना। जैसा मैं बता चुका हूँ आपके आपको कई बार यात्रा करनी पड़ सकती है इस महीने, लेकिन आपके कई रुके हुए काम इस महीने पूरे होंगे। जिन कार्यों में बहुत प्रयास किया था पिछले दो तीन महीनों में, उसके अच्छे फल इस महीने में आपको भोगने को मिलेंगे। ये बहुत अच्छा चीज़, अच्छी चीज़ है। अपनी लाइफ में आपकी अथॉरिटी आएगी, लोगों की मदद करेंगे, कर पाएंगे, ऐसी क्षमता रहेगी। गवर्नमेंट से कोई कार्य अटक रहा था वो पूरा होगा। आपकी इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, वो भी आपकी हेल्प करने वाली है। एक बैलेंस आ जाएगा आपकी लाइफ में इस महीने जिसका आप बहुत समय से वेट कर रहे थे। अच्छा महीना दिख रहा है आपके लिए। अब चलते हैं करियर की तरफ। दसवें भाव के स्वामी हैं आपके शुक्र, वो सातवें स्थान में रहेंगे। ये आपके लिए अच्छा ही है। जो कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं स्पेशली उनके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। लेकिन राहु राशि परिवर्तन करके आपके दसवें स्थान को छोड़ के जाने वाले हैं, थोड़ा सा बच के रहिएगा। कभी-कभी जब राशि परिवर्तन करते हैं राहु तो थोड़ा नकारात्मक प्रभाव दे देते हैं, और क्योंकि आपके दसवें घर से राशि परिवर्तन करेंगे तो थोड़ा सा आपको बच के रहना है, स्पेशली अपनी इमेज को लेकर और जो आप बातें करते हैं उनको लेकर आपको बहुत सीरियस रहना पड़ेगा। हल्की सी भी उसमें ढिलाई नहीं बरतनी। जो लोग बैंकिंग से जुड़ा काम करते हैं उनके लिए भी समय सही रहेगा, लेकिन उनसे भी यही कहूँगा कि यदि आप ऐसी पोजीशन पे हैं जहाँ पे आपके साइन बहुत मैटर करते हैं, तो जहाँ पे भी साइन करें उस डॉक्यूमेंट का एक एक शब्द आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है।
बृहस्पति राशि परिवर्तन करके आपके आठवें स्थान में आ जाएंगे इस महीने। तो जो लोग फाइनेंस से जुड़ा काम करते हैं उनके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको इस महीने ज़रूर मिलेगी, स्पेशली जो फाइनेंस से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं। ये महीना आपके कार्य क्षेत्र में आपका भाग्य बहुत साथ देने वाला है। तो यदि कुछ रिस्क लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये महीना सबसे अच्छा है। हल्का बहुत रिस्क यदि आप ले सकते हैं, आपको लगता है कि हाँ इससे ज़्यादा आपको हर्ट नहीं होगा, लेकिन अगर ये काम बन गया तो आपका करियर बहुत बढ़ जाएगा, तो वो आप रिस्क थोड़ा बहुत इस महीने ले सकते हैं। भाग्य का संपूर्ण साथ मिलेगा। जल्दबाजी नहीं करनी इस महीने। मैं कह रहा हूँ कि रिस्क ले सकते हैं लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी। दोनों में डिफरेंस है, ये आपको समझना पड़ेगा। कंपटीशन काफ़ी रहेगा कार्य क्षेत्र में, लेकिन हर कंपटीशन को आप बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर पाएंगे। कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट यदि आपके करियर पे पड़ा था पिछले कुछ महीनों में, वो इस महीने बहुत हद तक दूर हो जाएगा। और ओवरऑल ये महीना कुछ ना कुछ आपको करियर के रिस्पेक्ट में अच्छा देकर जाएगा। यदि आप ट्रांसपोर्ट से जुड़ा, हेल्थ केयर से जुड़ा, रिसर्च से जुड़ा या फिर कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये महीना आपके लिए करियर के प्रोस्पेक्टिव से बहुत अच्छा रहेगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए महीना अच्छा ही रहेगा, लेकिन थोड़ी चालाकी भी हो सकती है आपके साथ इस महीने में, तो उससे आपको बच के रहना है। कोई ना कोई षड्यंत्र रच सकता है और कोई ना कोई आपके आसपास का इंसान जिस पे आप भरोसा करते हैं कुछ ना कुछ गड़बड़ कर सकता है, तो थोड़ा सा आपको इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा। कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट मत करें इस महीने, उससे थोड़ा सा बचें, क्योंकि थोड़ा सेंसिटिव महीना रहेगा उस हिसाब से कि यदि आपने इन्वेस्टमेंट करी तो या तो फंस जाएगी या उसमें आपको लॉस हो सकता है। तो कोई बहुत बड़े अमाउंट का आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना। महीने के शुरुआती समय में काम थोड़ा सा स्लो रहेगा, आ, कुछ कार्य अटक सकते हैं, कुछ गलतियां जो करी थी बिजनेस में उसके नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा, स्पेशली 10 तारीख के बाद आपके बिजनेस में तेज़ी आएगी और कुछ ना कुछ बहुत अच्छा आपके बिजनेस के लिए हो सकता है। आपके बिजनेस का मान सम्मान, उसकी गुडविल सब कुछ बढ़ेगी। एक बैलेंस आ जाएगा आपके बिजनेस में, एक स्टेबिलिटी आ जाएगी आपके बिजनेस में 10 तारीख के बाद। और महीने का अंतिम भाग भी आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। जहां भी आपने मेहनत करी थी, जिस भी एरिया में, जिस भी एस्पेक्ट में अपने बिजनेस को लेकर, उसके अच्छे प्रभाव आपको महीने के अंतिम भाग में देखने को मिल जाएंगे। गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है, हो सकता है गवर्नमेंट की तरफ से कोई कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए और गवर्नमेंट की तरफ से कुछ कार्य आपके अटक रहे थे वो भी इस महीने, स्पेशली महीने के अंतिम भाग में आपके पूरे हो सकते हैं। तो ओवरऑल आपके लिए महीना बिजनेस के हिसाब से अच्छा दिख रहा है। चलते हैं लव लाइफ की तरफ, क्योंकि शुक्र बैठेंगे काम त्रिकोण में, तो ये आपके लिए महीना लव लाइफ के हिसाब से पॉजिटिव ही रहेगा, रुकी हुई चीज़ें आगे बढ़ेंगी। सबसे पहले बात करते हैं जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, उनके लिए एक ही चीज़ कहूँगा कि जल्दबाजी ना करें और बदतमीज़ी ना करें। यदि आपको लगता है कि रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, देरी हो रही है, तो आपको ग्रेसफुली चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा, मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा, तभी कुछ बात बन पाएगी। जल्दबाजी में कुछ किया तो चीज़ें बनती बनती बिगड़ सकती हैं, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब बात करते हैं नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए कैसा महीना रहेगा। उत्तम महीना है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन थोड़ा आपके पर्सपेक्टिव में, अपने सोचने के तरीके में आपको नयापन लाना पड़ेगा, उसमें कुछ चेंज करना पड़ेगा, तभी रिलेशनशिप स्टार्ट हो पाएगा। अब चलते हैं जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए कैसा महीना रहेगा। अच्छा दिख रहा है आपके लिए भी और स्टेबल होता हुआ दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा आपको थिंकिंग और करनी पड़ेगी अपने रिलेशनशिप के बारे में, थोड़ा सा समय और देना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है इस समय समय थोड़ा आप कम दे रहे हैं अपने रिलेशनशिप पे और इसके कारण थोड़ी बहुत नकारात्मकता आपके रिलेशनशिप में आ रही है, वरना सब कुछ ठीक है। एक नयापन आता हुआ ज़रूर दिख रहा है इस महीने, स्पेशली महीने के मध्य भाग के बाद आपके रिलेशनशिप में कुछ नयापन आ जाएगा जो बहुत पॉजिटिव रहेगा। आप दोनों के बीच में लव रहेगा, पैशन रहेगा, कंपैशन रहेगा, एक दूसरे के प्रति अट्रैक्शन रहेगा, फिजिकल कंपैटिबिलिटी, इमोशनल कंपैटिबिलिटी दोनों ही बहुत अच्छी दिख रही है। ओवरऑल जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके लिए महीना बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ, कैसी रहेगी आपकी मैरिड लाइफ। शुक्र का सप्तम में होना और काम त्रिकोण पर प्रभाव और उनके साथ बृहस्पति भी रहेंगे, तो ओवरऑल तो आपके लिए ये महीना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा ही दिख रहा है। अपनी मैरिड लाइफ को बहुत अच्छी तरह से मैनेज कर पाएंगे और ओवरऑल अगर बात करूं तो मधुरता ज़रूर रहेगी इस महीने आपके मैरिड लाइफ पे। महीने का शुरुआती भाग बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ, अपनी फैमिली के साथ, और उनके लिए कुछ स्पेशल करना चाहेंगे, उनको टाइम देंगे, उनको प्रायोरिटी देंगे, उनको आप अटेंशन देंगे, जिसके कारण आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। एक तरह से बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर पाएंगे हर चीज़ को, अपने लाइफ पार्टनर के मूड को, उनके व्यवहार को, हर चीज़ को आप बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर पाएंगे। लेकिन महीने के बीच में थोड़ी नकारात्मकता आती हुई दिख रही है आपके वैवाहिक जीवन में। थोड़ा सा आपका ध्यान भटकेगा, कई और चीज़ों पे जाएगा, कई और लोगों पर जाएगा, जो एक नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है आपके मैरिड लाइफ पर। आपकी सोच थोड़ी नेगेटिव हो जाएगी अपने लाइफ पार्टनर को लेकर। लेकिन जैसे जैसे मन, महीने का अंतिम भाग आएगा, चीज़ें बेटर हो जाएंगी, फिजिकल कंपैटिबिलिटी बेटर होगी, एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा टाइम फिर से स्पेंड करेंगे जैसा महीने के शुरुआत में किया था।
और आप दोनों के इमोशंस भी बहुत अच्छी तरह से मैच होंगे और मेंटल लेवल पर भी एक कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। तो ओवरऑल मैरिड लाइफ के लिए महीना अच्छा दिख रहा है, बस महीने के बीच में आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है। अब चलते हैं फाइनेंसेस, यानी कि पैसा कहाँ से आएगा, कहाँ जाएगा, खर्चा किस चीज़ पे होगा, उसके ऊपर भी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। आपके धन भाव के स्वामी अष्टम में रहेंगे महीने की शुरुआत में, तो वहाँ से द, आपके दूसरे घर को देखेंगे यानी कि धन भाव को, और वहाँ पे नीच के हैं, तो ये अकस्मात धन लाभ का योग बनता है, यानी कि अचानक से कहीं से इस महीने आपके पास पैसा आ सकता है। बृहस्पति महीने की शुरुआत में लाभ स्थान को देखेंगे, फिर राशि परिवर्तन करेंगे, फिर धन स्थान को देखेंगे, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। तो ग्रहों की स्थिति यही बता रही है कि ये महीना पैसे के हिसाब से आपके लिए पॉजिटिव है। अलग अलग सोर्सेज से पैसा आपके पास ज़रूर आएगा। देखते हैं कहाँ कहाँ से पैसा आ सकता है। मैनेजमेंट संबंधित कुछ काम करते हैं, वहाँ से पैसा आ सकता है। कहीं पे पैसा इन्वेस्ट किया था, वहाँ से कुछ अच्छा रिटर्न आ सकता है। यदि आप एजुकेशन से संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो भी इस महीने अच्छा पैसा आएगा, और फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो भी इस महीने पैसा काफ़ी आएगा। अब देखते हैं खर्चा कहाँ कहाँ पे होगा। यात्रा पे इस महीने बहुत खर्चा होगा, अलग अलग जगह पे यात्रा करनी पड़ेगी जिस पे खर्चा होगा। धार्मिक अनुष्ठान घर में होंगे उस पर खर्चा होगा। घर के किसी सदस्य पर आपका खर्चा हो सकता है उनकी सेहत को लेकर, और साथ ही में सोशल लाइफ को और इम्प्रूव करने के लिए भी इस महीने आपका काफ़ी खर्चा होने वाला है। लेकिन पैसा जो आएगा वो काफ़ी होगा, इसलिए खर्चों की ज़्यादा चिंता आपको इस महीने नहीं रहेगी। तो पैसे के हिसाब से ये महीना आपके लिए अच्छा दिख रहा है। अब चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। स्टूडेंट्स के लिए ये महीना ठीक ठाक ही दिख रहा है। आपके पांचवें घर के स्वामी हैं बृहस्पति, वो राशि परिवर्तन करेंगे और आठवें घर में चले जाएंगे बारह तेरह तारीख के आसपास। तो क्योंकि आठवें घर में जा रहे हैं तो शुरुआती समय थोड़ा अनिश्चित रहेगा, लेकिन बाद में ठीक हो जाएगा। अब आठवें घर में जा रहे हैं, एक साल के लिए रहेंगे, तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरा एक साल ही आपके लिए ख़राब जाने वाला है, नहीं। लेकिन क्योंकि जब ये राशि परिवर्तन होगा उस समय का जो दो तीन हफ्ते वाला समय होगा, ये मान लीजिए कि वो थोड़ा सा आपके लिए सेंसिटिव रहेगा, लेकिन फिर भी कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिव आपके लिए नहीं होने वाला। केतु भी आपके चौथे घर में बैठे हैं और वो तीसरे में चले जाएंगे, और चौथे घर का भी थोड़ा बहुत महत्व होता है स्टडीज़ के लिए। क्योंकि राशि परिवर्तन करके जा रहे हैं तो आपके लिए ये अच्छा है। कई रुकावटें जो आपके स्टडीज़ में आ रही थी वो बहुत हद तक दूर हो जाएंगी। जो लोग हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए भी ये महीना बहुत अच्छा रहने वाला है, स्पेशली जो टेक्निकल फील्ड में कुछ हायर स्टडीज़ करते हैं।
उनके लिए महीना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाला है। जो रिसर्च करते हैं उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं जो जो स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए महीना कैसा रहेगा। महीने के शुरुआत पे यदि आपका कोई एग्ज़ाम है एक से दस तारीख के आसपास, अच्छा रहेगा, अच्छा उसमें अचीव कर पाएंगे। महीने के मध्य भाग में भी यदि आपका कोई एग्ज़ाम रहता है ग्यारह से बीस के बीच में, तो भी आपके लिए समय अच्छा ही दिख रहा है। लेकिन महीने के अंतिम भाग में यदि आपका कोई एग्ज़ाम पड़ता है उसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा होंगी उस एग्ज़ाम से, लेकिन शायद उस एक्सपेक्टेशंस के कारण ही थोड़े आप कॉन्फिडेंस में कम हो जाएं, तो वो थोड़ा आपके लिए नकारात्मक हो सकता है। यदि आप फाइनेंस से जुड़ा, रिसर्च से जुड़ा, मैनेजमेंट से जुड़ी या फिर कम्युनिकेशन से जुड़ी कुछ भी पढ़ाई करते हैं तो आपके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। अब बात करते हैं सेहत की। आपके लग्न के स्वामी सूर्य देवता महीने की शुरुआत में आठवें घर में रहेंगे, तो महीने का शुरुआती समय थोड़ा आपकी सेहत के लिए नकारात्मक हो सकता है। वहाँ पे केतु का प्रभाव रहेगा दृष्टि के हिसाब से, शनिदेव का प्रभाव रहेगा लग्न के स्वामी पर, और महीने की शुरुआत में ही अमावस्या भी पड़ेगी, तो ये थोड़ा आपकी सेहत को डाउन कर सकते हैं, फिजिकल मेंटल दोनों ही सेहत को। तो पंद्रह तारीख तक आपको अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। उसके बाद चीज़ें इम्प्रूव होंगी, लेकिन उसके बाद भी राहु आपके लग्न के स्वामी के साथ आके बैठ रहे हैं, तो वहाँ पे भी कुछ सेंसिटिव हो सकता है आपकी सेहत के साथ। तो ये पूरा ही महीना थोड़ा सेहत के हिसाब से सेंसिटिव रहेगा। देखते हैं क्या चीज़ें तंग कर सकती हैं। महीने के शुरुआती समय में इम्यूनिटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स, हड्डियों से संबंधित प्रॉब्लम और सर से संबंधित प्रॉब्लम। महीने के बीच के समय में पेट संबंधित, हृदय संबंधित और आँखों से संबंधित प्रॉब्लम, उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम। और महीने के अंतिम भाग में वात रोग, पैरों में दर्द, बॉडी में पेन, कॉन्स्टिपेशन और लोअर बॉडी में कोई ना कोई दिक्कत आ सकती है। तो ओवरऑल थोड़ा सा सेंसिटिव दिख रहा है ये महीना सेहत के हिसाब से। के लिए उपाय यह है कि आपको महीने के शुरुआती एक दो दिन में ही किसी भी मंदिर में गुड़, चीनी और चावल का दान करना है। सूर्य चालीसा, शिव चालीसा और भैरव चालीसा का पाँच पाँच बार पाठ करना है और शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है मंदिर में जाके। और महीने की शुरुआती एक दो दिन में ही ये कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।